इस हवेले को बहुत मुच्छिविल जजज सहाब बहादूर लखनाउ निलाम किया जाता है हर किसी को बोले बोलने और खृदने का हक है एक हजाज सहाफ़ान इस हवेले की बोली अदालत की तरफ से 3,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, मेरी अल्ला जिस कांदान पर आज तक तेरी देहमतों का साया था जिसे आज तक तु रुस्वाई से बचाता रहा आज तुने उसी खांदान की तरफ से किम कुनाहों के बदले में निगाहे फिर ली मेरे अल्ला अगर तु हमारी बर्बादी में खुश है तो मुझ बदनसीब की एक छोटी सी दूआ सुदे मुझे मौत देती मैं अपनी आखोस अपनी खांदान के साथ साथ अपने भाईजान की सिल्लत और उस्वाई का तुमाशा नहीं देख सकती मेरे अणना मेतश सचों भेला कर शिए बंदे मुझे मुझे निखते है अच्मालग 12500! 85001,85002,825,000 investigations बोलिये मुझ क्या देखते हो एसी सरांदार हबली तोह बार-बार नहीं मिलेगी बॉलिए 860000 खुदाया मैंने अपने खांदान की इज़त को बचाने के लिए कदम कदम पर बड़ी से बड़ी कीमत अदा की भाई जान का सारा कर्जा अपने उपर लिया अपने अर्मानों के साथ साथ खुस्ना की मासूम जिंदेगी भी इस हवेली की चौकट पर पुर्बान कर दी लेकिन आज एक दिन आप अपनी बेटी की खुशियों के लिए उसकी महबत खरीदना चाहती थी आज मैं अपने आपको बीचने आया हूँ मुमा के दाम बिलेंगे कहिए क्या किमत होगी शर्मा ये नहीं महबत का सौदा है दाम सोच समझके जी खोल के मांगिए हमारे जैसा खरीदार पुसमत से मिलता है मुझे दस लाक रुपे की जरूए था बस सिर्फ दस लाक मालूम होता है आपको अपनी खीमत नहीं मालूम दाम बढ़ा के मांगिए जी नहीं मुझे सिर्फ दस लाक चाहिए आपकी मरसी लेकिन रुपे देने से पहले मैं ये चाहती हूँ कि आप मुझे यकीन दिलाए आप इत्म इनान रखे मैं कुछ देर के बाद वापस आजाओंगा और फिर आपकी चौकट पे गुलाम की तरह जिंदगी गुजार दूँगा बेटा कैसी गैरों जैसी बाते करते हो तुम तिस रौनक महल में दूला बनकर आओगे और मालिक बनकर रहोगे खुदा तुम दोनों को लाखों वरस की जिंदगी दे क्षब दूला में भुब क्षब सेंदगी मैं आजए था के उनकर कुछब क्षब चैसरा करते हो क्षब कारते हो